दोस्तों Business Communication के अंदर आज के इस वीडियो में हम लोग meeting टॉपिक को डिस्कस करेंगे। Meeting क्या होती है, इसके कितने टाइप्स होते हैं, इसकी क्या इंपॉर्टेंस होता है, इन सारी चीज़ों को आज के इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, जैसे कि हम लोगों ने लास्ट वीडियो में ग्रुप डिस्कशन के बारे में डिस्कस किया था, तो ग्रुप डिस्कशन का ही ये एक सब पार्ट है meetings. ठीक है, तो meeting जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि जो meeting होती है इसमें क्या होता है कि देखो two or more people come together, यानी कि दो चार लोग आपस में आते हैं और each other is called the meeting. ठीक है, आपस में आकर के किसी भी एक टॉपिक के ऊपर क्या करते हैं, बात करते हैं, कोई भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करते हैं, इसी को क्या बोलते हैं, meeting बोलते हैं। So there are various reason for which a meeting is conduct, like researching. आपके बहुत अलग अलग रीजन हो सकते हैं कि meeting क्यों कंडक्ट कराई जाती है। ठीक है, आप कोई भी प्रॉब्लम आ गई तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए meeting कंडक्ट कराई जाएगी, या फिर कोई भी प्लानिंग करना हो, प्लान करने के लिए भी कंडक्ट कराई जाएगी, है ना। कोई भी स्ट्रैटेजी बनानी हो, कोई कोई भी चीज़ का कंट्रोल करना, तो इन सारी चीज़ों के लिए आपको क्या करना होता है, meeting को कंडक्ट कराना होता है। ठीक है, सो लाइक रिसर्चिंग, रिसर्च करने के लिए भी, कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना उसके लिए क्रिएटिंग स्ट्रेटजीज, आपको कोई स्ट्रेटजीज बनानी हो फॉर बिजनेस प्रमोशन के लिए, है ना। कोई चीज़ों को कंट्रोल करना है, मान लो कि आपके कंपनी में आ, कम, जो भी आपके एम्प्लॉयज़ हैं वो क्या कर रहे हैं, वो भाग रहे हैं, ठीक है, मतलब कि कंपनी छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, तो वो क्या है, उस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए क्यों जा रहे हैं, उसके लिए क्या स्ट्रेटजी बना सकते हो, तो उसको कंट्रोल करने के लिए क्या कर सकते हो, आप meeting कंडक्ट करा सकते हो। डिफेक्ट और लॉसेस, कोई भी डिफेक्ट का सामना कर रहा है या फिर कोई भी लॉस हो रही कंपनी में, तो सारी चीज़ों से बचने के लिए क्या कर सकते हो, meeting को कंडक्ट करा सकते हो। उसमें से आप प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करोगे, अलग अलग तरीके के लोग बैठ करके उस प्रॉब्लम के ऊपर डिस्कस करेंगे, ठीक है, उसके सॉल्यूशन तक पहुंचेंगे उसके बाद में। फिर एक्सचेंजिंग आइडियाज़, तो आपस में ही एक दूसरे के जो भी आइडियाज़ होते हैं उसको एक्सचेंज कर सकते हो। फिर यहाँ पर देखो कि the requirement of a meeting are, यहाँ पर कुछ एक रिक्वायरमेंट दिए गए हैं meeting के, जैसे कि एक तो क्या करना चाहिए आपको, एक टॉपिक होना चाहिए, उसके लिए क्या होना चाहिए, आपके राइट पार्टिसिपेंट्स होने चाहिए। अब ऐसा नहीं कि किसी को भी बुला करके बैठा लिया, meeting कंडक्ट कराना है, तो राइट पार्टिसिपेंट्स होने चाहिए, मतलब कि जो सही से उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करें, जो उसको उसमें अपना हिस्सेदारी दिखा सकते हैं, अपना इन्वॉल्व अपना इन्वॉल्वमेंट दे सकते हैं ना। तो ये होता है कि राइट कैंडिडेट्स का, राइट पार्टिसिपेंट्स का होना। फिर informing all participants in advance, अपने सारे जो भी आप पार्टिसिपेंट्स हों उनको एडवांस में ही इन्फॉर्म करो कि आपकी इस समय meeting होगी तो कल आइएगा, है ना। तो इस तरीके से पहले से उनको इन्फॉर्म करके रखो ताकि नंबर ऑफ एब्सेंट्रीज ज़्यादा ना हो। फिर यहाँ पर देखो कि सेटिंग एन एजेंडा, एक तरीके से एजेंडा क्या होता है हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था ना। तो एजेंडा जो भी meeting के अंदर जो जो पॉइंट डिस्कस किए जाने उन सारे पॉइंट्स को इंक्लूड करो, उसको उसको सेटिंग करो, उसको बनाओ, मेंटेन करो एजेंडा को, ठीक है। फिर अपॉइंटिंग अ फैसिलिटेटर, फैसिलिटेटर क्या होता है, एक तरीके से जो भी meeting का, meeting को होल्ड करता है। लाइक जो भी meeting का meeting को अब क्या होने वाला है, अब क्या होने वाला है ना तो इस सारी चीज़ों को जो भी बताता है उसको एक फैसिलिटेटर बोलते हैं। फिर प्लेस एंड टॉपिक एक आपके लिए कौन सी प्लेस भी ज़रूरी होती है meeting के कंडक्ट कराने के लिए, कोई टॉपिक भी होना चाहिए। अब ऐसा तो नहीं कि सभी लोग आकर के बैठ गए, कोई टॉपिक ही नहीं है। तो फिर उसके बाद में क्या है कि summarising the meeting along with the action plan in future और साथ में क्या करना चाहिए कि uh, जो भी आपकी meeting हो उसको आप क्लोज कर सकते हो कोई भी एक्शन प्लान के साथ में कि एक एक्शन प्लान बनाओ कि फ्यूचर के अंदर हम लोगों को ये ये करना है। इस तरीके से एक्शन प्लान के साथ में आप meeting को क्लोज कर सकते हो। उसके बाद में following three forms of ideas like आपके जो भी आइडियाज़ होने चाहिए, सभी लोग जो भी दे रहे हैं सबके आइडियाज़ को अच्छे से सुनो। ऐसा नहीं कि किसी को बेवकूफ़ समझो कि वो तो सामने वाला बेवकूफ़ है, उसके है ना, उसके आइडिया कोई काम के नहीं। तो इस तरीके से आपको कभी भी नहीं बिहेव करना चाहिए। और यहाँ पर ये कुछ एक चीज़ें हैं जो कि आपको रिक्वायरमेंट होती है meeting को कंडक्ट कराने के लिए। अब objective क्या क्या है, किसी meeting को कंडक्ट कराने का क्या objective हो सकता है, अपने भी दिमाग से सोचो। किसी भी तरीके का प्लान बनाना हो, कोई भी प्लान बनाना हो फ्यूचर के लिए, है ना, किसी भी चीज़ों को कंट्रोल करना हो, कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना हो, कोई भी डिसीजन मेकिंग लेना हो, क्रिएट एंड डेवलपमेंट अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करना हो, क्रिएट करना हो, ठीक है। उसके बाद में कोऑर्डिनेशन, सभी लोगों के बीच में समन्वय, लाइक सभी लोगों के बीच में इक्वालिटी बनाने के लिए भी हम लोग meeting को कंडक्ट करा सकते हैं। फिर give information to group of people, like लोगों को पहले से ही उसको क्या करना रहता है कि give information to group of people, मतलब कि लोगों को जो भी आपके ग्रुप में काम करते हैं उन सारे लोगों को कोई भी तरीके की इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड करना है, तब पर भी आप meeting को कंडक्ट करा सकते हो। टू रिसॉल्व कॉन्फ्लिक्ट्स, अब मान लो कि किसी के बीच में कोई भी झगड़ा विवाद हो गया हो, ठीक है, तो उस विवाद को कंडक्ट, विवाद को सॉल्व करने के लिए या कन्फ्यूज़न को कम करने के लिए, हटाने के लिए भी meeting कंडक्ट कराई जा सकती है। तो ये कुछ एक objective होते हैं meeting के, इन सभी चीज़ों को अच्छे से आप ध्यान रखिएगा। अभी देख लो यहाँ पर kind of meeting, kind of meeting का मतलब टाइप्स इसके वही मतलब समझ लो। तो एक होती है पब्लिक meeting, जिसमें से आपके जितने भी social, political, culture, religious and other, आप देखते होगे ना मंदिर मस्जिदों में भी क्या होती है, एक तरीके से meeting होती है, कमेटी बुलाई जाती है, और फिर तरीके की पब्लिक meeting होती है जिसमें से धार्मिक तरीके के लोग आते हैं, अलग अलग कल्चर। मान लो होली आ रही है तो होली के लिए भी अब क्या होता है कि अलग अलग तरीके के लोग बैठते हैं, है ना, कि इस बार ये करेंगे, है ना, सोशल हो, पॉलिटिकल हो, दो चार छः राजनेता लोग आ गए, है ना, तो वो आपस में करते हैं, तो वो क्या होती है, पब्लिक meeting होती है। फिर यहाँ पर देखो प्राइवेट meeting का क्या होता है कि इसमें एम्प्लॉयज़ काम होते हैं, कि यूनियंस काम होते हैं, काम करते हैं आपस में बैठ करके मिल करके, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइवेट meeting बोलते हैं। वहीं क्लास meeting के अंदर क्या आता है कि क्लास की meeting होती है अलग से, है ना।
जिसमें पेरेंट टीचर meeting होती है, फिर बोर्ड meeting होती है है ना? ऑर्गेनाइजेशन की meeting अलग होती है, फिर कॉर्पोरेट की meeting अलग होती है। तो ये सारी कुछ एक टाइप्स हैं meeting के काइंड्स हैं, जिसको आपको ध्यान रखना चाहिए। और I hope दोस्तों ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि meeting एक्चुअल में क्या होती है, उसके objective क्या होते हैं, उसकी रिक्वायरमेंट कौन कौन सी चीज़ों की है meeting को कंडक्ट कराने के लिए, और साथ में इसके काइंड्स कितने होते हैं, ठीक है? तो नेक्स्ट वीडियो में अब हम लोग डिस्कस करेंगे minutes of meeting के बारे में, ठीक है? तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही रखते हैं। और ये टॉपिक जो मॉम है, ठीक है, minutes of meeting, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you and bye. PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you for watching this.